Well, hey guys, hello and welcome to Niti Shiksha and this is Mihir Thakur and welcome back to another video. और आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Indian Council Act 1892 के बारे में। ओके, Indian Council Act 1892 आज हम लोग पढ़ेंगे, क्योंकि पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखो इस सीरीज में हम लोग कवर कर रहे हैं GOVERNMENT OF INDIA ACT 1858 से लेकर के 1947 तक। तो GOVERNMENT OF INDIA ACT 1858 हम लोगों ने कवर कर लिया है और Indian Council Act 1861 भी हम लोगों ने कवर कर लिया है पिछले वीडियो में। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो जाकर के देख लो, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, ऊपर आई बटन में भी डाल दूंगा, तो आप जाकर के वीडियो को देखो, उसके बाद आपको Indian Council Act 1892 समझ में आएगी। तो आज के वीडियो में हम लोग 92 का जो Indian Council Act हुआ था ब्रिटिश के द्वारा किया गया था, इसको हम लोग अच्छे से डिटेल्स में समझेंगे। तो शुरू करते हैं आज के वीडियो को। So let's begin. देखो, आफ्टर द रिवॉल्ट ऑफ 1857, जैसे कि मैंने आपको पिछले वीडियो में इसके बैकग्राउंड के बारे में काफ़ी कुछ बता दिया था कि 1857 का रिवॉल्ट होने के बाद ब्रिटिश गवर्नमेंट को ये लगा कि अब जो है वहाँ पे जो गवर्नेंस है हमारे इंडिया के अंदर में, वहाँ पे इंडियंस का कोऑपरेशन जो है, इंडिया का जो है रिप्रेजेंटेशन इंडिया के लोगों का होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। इस इंस्टेंस में, इस रेफरेंस में उन लोगों ने क्या किया, Indian Council Act 1861 में हम लोगों ने देखा था कि इंडियंस को, तीन इंडियंस को किस तरीके से वॉइस रॉय ने अपने एग्जीक्यूटिव काउंसिल के अंदर में नॉमिनेट किया था और काफ़ी सारी चीज़ जो चेंजेस उन्होंने किए थे, जैसे कि पोर्टफोलियो सिस्टम लेकर के आई थी ब्रिटिश गवर्नमेंट, वो काफ़ी सारी चीज़ें जो है वहाँ पे हम लोगों को देखने को मिली थी। तो 1892 में क्या-क्या चेंजेस हुए, अब हम उन चीज़ों को समझेंगे, इस एक्ट के फीचर्स के बारे में जानते हैं। देखो, सबसे पहला चेंजेस जो इस एक्ट में लाया गया, कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं लाई गई, लेकिन हाँ कुछ मेजर मेजर चेंजेस जो है इस एक्ट में लाए गए। सबसे पहला चेंज की अगर हम बात करते हैं तो देखो, एडिशनल मेंबर्स को जो है वो ऐड किया गया, एडिशनल नंबर्स ऐड करे गए किन चीज़ों में, तो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स का जो है वो वहाँ पे नंबर्स बढ़ाया गया, एक सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल में। जैसा कि मैंने आपको पिछले 1861 वाले एक्ट में बताया था कि प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल को स्टैब्लिश किया गया था और सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल क्या होती है, इन चीज़ों के बारे में मैंने पिछले वाले वीडियो में बताई हुई है इस सीरीज़ की। तो यहाँ पे ये चीज़ इस एक्ट में ये कर देखने को मिली कि सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल जो थी और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल जो थी उसमें जो है वहाँ पे नॉन ऑफिशियल मेंबर्स के मेजॉरिटी को बढ़ाया गया। लेकिन यहाँ पे ये चीज़ करी गई कि जो ऑफिशियल मेजॉरिटी थे, मेजॉरिटी जो लोग थे ऑफिशियल मेंबर्स के, उनके मेजॉरिटी को कायम रखा गया। मतलब अगर बात करो फॉर एग्जाम्पल, अगर हम लेते हैं कि 100 जो है वो ऑफिशियल नंबर हैं लोगों का, ऑफिशियल मेंबर हैं, और 50 जो हैं वो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स हैं। तो 50 को करके अगर हम 70 कर दिए, लेकिन फिर भी वो 100 से तो कम ही रहा ना। तो वैसे ही वहाँ पे मेजॉरिटी करी गई कि जो नॉन ऑफिशियल्स मेंबर्स थे उनके नंबर्स को बढ़ाया गया, लेकिन इतना भी नहीं बढ़ाया गया कि वो ऑफिशियल्स मेंबर्स से ज़्यादा हो जाएं, क्योंकि ऑफिशियल्स मेंबर्स इंग्लैंड के थे, वह ब्रिटिशर्स के अपने लोग थे, तो नॉन ऑफिशियल मेंबर्स में कुछ इंडियंस भी थे, इसलिए वो चाह नहीं रहे थे कि ऐसा कुछ हम लोग करें। दूसरा अगर चेंजेस की बात करें, यहाँ पे फंक्शन जो थी लेजिस्लेटिव काउंसिल की फंक्शन जो थी उसको जो है वहाँ पे बढ़ाया गया, उनको पावर दिया गया, जो लेजिस्लेटिव काउंसिल की फंक्शन थी उनको पावर दिया गया कि वो बजट जो होता है, बजट जो डिस्कस होती थी वहाँ पार्लियामेंट के अंदर में, उस पर वो डिस्कस कर पाएँ और साथ ही साथ क्वेश्चन कर पाएँ एग्जीक्यूटिव से, एग्जीक्यूटिव जो भी एग्जीक्यूटिव काउंसिल के मेंबर्स थे उनसे वो क्वेश्चन कर पाएँ कि ऐसे ऐसे चीज़ें चेंजेस या फिर जो भी चीज़ के क्वेश्चन उनको करने की मन हो वो वहाँ पे कर पाएँ। तो ऐसे चेंजेस जो है वो दूसरा देखने को इस एक्ट में मिली। तीसरी जो सबसे मेजर चेंजेस देखने को मिली ये थी कि यहाँ पे नॉमिनेशन शुरू गई करी गई। नॉमिनेशंस कैसे कि जो नॉन ऑफिशियल्स मेंबर्स थे, ओके, जो नॉन ऑफिशियल्स मेंबर्स थे उनकी नॉमिनेशन सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर में वॉइसरॉय के द्वारा शुरू करी गई। वॉइसरॉय किस तरीके से इसका नॉमिनेशन करते थे? Viceroy provincial legislative council जो था उसका मेंबर्स के रिकमेंडेशन पे, यानी कि प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल कहेंगी, वो रेकमेंड करेंगी कि ये ये मेंबर हैं, इनको सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल में आप नॉमिनेट करो। तो एक इनके रिकमेंडेशन पे, दूसरा जो है बंगाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो थी उसके रिकमेंडेशन पे सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर में मेंबर्स को नॉमिनेट करा जा रहा था वॉइसरॉय के द्वारा। और देखो प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर में जो गवर्नर है वहाँ पे वो हेड होते थे, तो गवर्नर के द्वारा जो है प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल के अंदर में नॉमिनेशंस करी जाती थी लोगों को। अब गवर्नर को कौन रेकमेंड करता था कि कौन कौन से लोगों की नॉमिनेशन होनी है, तो जो गवर्नर को रिकमेंडेशन आती थी वो आती थी डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के द्वारा। अब कौन कौन से डिस्ट्रिक्ट बोर्ड, म्यूनसिपैलिटीज़ की डिस्ट्रिक्ट बोर्ड के द्वारा जो है वहाँ पर रिकमेंडेशन आती थी, यूनिवर्सिटीज़ जो थी हमारे कंट्री के अंदर में उसके द्वारा आती थी, तीसरा ट्रेड एसोसिएशन जो था उसके द्वारा वहाँ पे नॉमिनेट किया जाता था, जमींदार लोग नॉमिनेट करते थे, चैम्बर्स जो भी थी वो नॉमिनेट करती थी। तो ऐसी ऐसी इंस्टीट्यूशन से जो है वो नॉमिनेशंस लोगों की आती थी और इस तरीके से वहाँ पे नॉमिनेशंस की जाती थी। और देखो इस एक्ट के अंदर में ये चीज़ लिमिटेड करी गई थी कि जो इनडायरेक्ट प्रोविज़न यहाँ पे करी गई थी यूज़ लिमिटेड करा गया था किन चीज़ों को, नॉन ऑफिशियल्स के सीट्स को, और यहाँ पे इलेक्शन वर्ड को जो है यहाँ पे नहीं लाया गया था, इसकी जगह पे नॉमिनेशंस वर्ड को यूज़ करी गई थी ताकि वो रिकमेंडेशंस के बेसिस पे जो है कुछ सर्टेन बॉडीज़ के रिकमेंडेशंस पे वो नॉमिनेट कर पाएँ लोगों को सेंट्रल और प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल्स के अंदर में। सो फाइनली हम लोगों ने इस एक्ट को कवर कर लिया। 1892 की जो भी एक्ट थी Indian Council Act, इसके अंदर जो जो चेंजेस हुई, जिस तरीके से प्रोविजंस ऐड करी गई, क्या क्या जो है वहाँ पे नॉमिनेशंस का क्या रोल रहा है, किस तरीके से वॉइसरॉय का चेंजेस पावर बढ़ाया गया, ये सभी चीज़ हम लोगों ने कवर कर ली। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। और अगर आपको वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लो क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं रेगुलर लेकर के आता रहता हूँ। बाकी हमारे चैनल पे करंट अफेयर्स की भी सीरीज चल रही है, सोशल इशूज़ की भी सीरीज चल रही है, एजुकेशनल वीडियोज़ मैं बनाता रहता हूँ और हम लोग कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स की तैयारी भी करते हैं और लेक्चर्स और सेशंस आते रहते हैं हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इन सभी चीज़ों की। आई होप आपको वीडियोज़ पसंद आ रहे होंगे। आप चैनल पे जा करके विजिट कर सकते हो, काफ़ी सारे कंटेंट, काफ़ी सारे वीडियोज़ वहाँ पे डाले गए हैं जो कि आपके एग्जाम के प्रिपरेशन में बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकते हैं। और अगर आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो चैनल को सपोर्ट करो, लाइक शेयर सब्सक्राइब करो। See you in the next one, good bye, take care. Mihir Thakur signing off.